व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ हूँ Maina's kitchen में एक ज़बरदस्ती रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं maghaz masala या brain masala. वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए, इसकी क्लीनिंग से इसकी कुकिंग तक कंप्लीट गाइड करूंगी आपको। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एक गाय का मगज़ लिया है मैंने, इसको बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप इसको वॉश करके जितनी क्लीनिंग कर सकते हैं वो आप कर लें, बाकी का आगे हम देखते हैं स्टेप। वन टेबलस्पून लहसुन chopped, one tablespoon garlic chopped और तीन मीडियम साइज़ के प्याज थे जिनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। पौना कप ऑयल चाहिए हमें और थ्री मीडियम साइज़ के टमाटर थे जिनको बारीक बारीक काट कर कट कर लिया है। मसाला जात देख लेते हैं। वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून हल्दी, हाफ हम बॉइलिंग में ऐड करेंगे और हाफ हम कुकिंग में ऐड करेंगे। वन टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, वन टीस्पून कुटी हुई सुरख मिर्च और वन टेबलस्पून भुना कुटा धनिया। हाफ इंच का टुकड़ा अदरक का था जिसको मैंने जूलियन कट कर लिया है, लंबा लंबा बारीक काट लें। तीन से चार सब्ज़ मिर्चें थी जिनको भी बारीक लंबा काट लिया है और थोड़ा सा धनिया था उसको मैंने चॉप कर लिया है। एक से डेढ़ टेबलस्पून मेरे पास खुश्क मेथी के हैं, कसूरी मेथी के। पैन में मैंने पानी गर्म करने के लिए बर्नर पर रख दिया था और ये बहुत अच्छे से बॉईल हो रहा है। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून हल्दी का ऐड कर रही हूँ। इसको बहुत अच्छे से मिक्स करके इसमें हम मगज़ ऐड कर देंगे। मगज़ की जो एक्चुअली क्लीनिंग है वो तो बॉइलिंग पॉइंट पर ही होती है। जब आप इसको बॉईल कर लेते हैं तो जो बाकी की गंदगी इसके ऊपर रह जाती है वो सारी ऊपर आ जाती है। आपको वो बारीक बारीक वेन्स जो वैसे वॉश करने में नहीं मिल रही होती, वो जब बॉईल करते हैं हम उसको तो वो ऊपर आ जाती हैं और आप उसको इजीली रिमूव कर सकते हैं। इसकी सारी झाग भी यहाँ पे आप निकल जाती है। इसको हमने तीन चार बॉयल दिए ढककर और अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे। ये देखिए, अब मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया है और अब मैं इसको ऊपर से क्लीन कर रही हूँ। जो जो मुझे ऊपर इसके वेन्स नज़र आ रही हैं, एक्चुअली इसके ऊपर जाला नुमा एक बारीक वेन्स का नेटवर्क होता है जिसको हमने रिमूव करना होता है। और ये देखिए, ये जहाँ जहाँ मुझे नज़र आ रहे हैं ये मैं इसको क्लीन कर रही हूँ और आपको दिखा रही हूँ कि हमने इसको इसी तरह क्लीन करना है। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके, ये देखिए, ये वाली वेन्स हैं जिनको हमने रिमूव करना है। ये मैं आपको दोनों हाथों से दिखाती हूँ कि ये देखें, ये अंदर से आप इसके ये वेन्स निकालिए। ये बहुत जालानुमा वेन्स होती हैं जिनको ये मैं ऊपर से रिमूव कर रही हूँ।
बहुत एहतियात के साथ हमने इसको सारा रिमूव कर लिया है। ऊपर से जो भी झिली, जो भी स्किन हमें नज़र आ रही थी वो हमने साफ़ कर लिया है। अब हमने एक कढ़ाई ली है, उस पर मैंने ऑयल ऐड कर लिया है और अब मैं इसमें चॉप जो प्याज थे वो ऐड कर रही हूँ। प्याज ऐड करने के बाद इनको हम हल्का सा सौते करेंगे। बहुत हल्का सा हमने ट्रांसपेरेंट फ्राई करना है इनको, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। और अब मैं इसमें अदरक और लहसुन जो था हमारे पास चॉप्ड वो ऐड कर रही हूँ। बहुत मज़े की रेसिपी बनती है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको थोड़ा सा फ्राई करने के बाद मैं इसमें टमाटर ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा फ्राई करेंगे और फिर इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक, सुरख मिर्च और हल्दी हम इस पॉइंट पे ऐड कर देंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी और थोड़ी देर के लिए पाँच सात मिनट के लिए इसको ढक के छोड़ दूंगी ताकि हमारा जो सारा मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। ये मैंने इसको ढक के छोड़ दिया था। अब मैं इसको ओपन कर रही हूँ और ये देखिए हमारा मसाला जो है वो मिक्स होना शुरू हो चुका है और सॉफ्ट भी हो रहा है। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करते हैं। भुना कुटा ज़ीरा, कुटी हुई सुर्ख मिर्च और भुना कुटा धनिया और गरम मसाला, ये सब स्पाइसेस हम इस स्टेज पे ऐड कर देंगे। साथ साथ इसको बहुत अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत टेस्टी बनती है। और अब हम इसमें मगज़ ऐड कर देते हैं। चम्मच के साथ इसको थोड़ा थोड़ा तोड़ते जाएंगे ताकि ये सारे स्पाइसेस के साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। चम्मच साथ के साथ हम चला रहे हैं और अब हम इसको ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सारे स्पाइसेस जो हैं वो बहुत अच्छे से इसके साथ मिक्स हो जाए। अब हम इसको पाँच मिनट के बाद ओपन कर रहे हैं और अब इसमें कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ मैं। इसकी बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट इसमें आता है। इसको हम एंड में ही ऐड करेंगे और साथ ही इसमें अदरक और सब्ज़ मिर्चें जो कटी हुई थी वो ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे, बाकी हम ऐड कर देंगे।
इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स कर रही हूँ मैं इन सारी चीज़ों को, साथ के साथ थोड़ा थोड़ा चम्मच के साथ हिला रही हूँ और उसको तोड़ रही हूँ ताकि ये सारा कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हमने इसमें कसूरी मेथी ऐड कर दी थी, इसको ढक के हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे बहुत लो फ्लेम पे, ताकि उसकी खुशबू और उसका टेस्ट बहुत अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। अब मैंने थोड़ी सी देर के बाद इसको ओपन किया है और ये रेडी हो चुका है। अब मैं इस पर धनिया डाल रही हूँ गार्निशिंग के लिए और हमारी डिश रेडी हो चुकी है। अब हम चलते हैं, इसको डिश आउट करते हैं। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपनी फैमिली को बना के ये ज़रूर खिलाइएगा। और फिर मिलूँगी एक अच्छी और नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।